वीवर्स एक लड़का जो अलग ही दुनिया में आ जाता है, जहाँ बहुत ही अलग अलग टाइप के लोग और क्रिएचर्स रहते थे और उन सभी लोगों के पास कुछ न कुछ पावर्स तो होती ही थी। तो क्या ये लड़का अपने अंदर की पावर्स को कंट्रोल कर पाएगा, जो वहाँ के सभी लोगों से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी? और उस लड़के को एक जर्नी पर भी जाना पड़ेगा, जिसमें उसे बहुत ही खतरनाक क्रिएचर्स मिलेंगे। स्टोरी की शुरुआत में हमें पानी के अंदर से एक बहुत बड़ा आदमी निकलता हुआ दिखाई देता है, जिसका नाम पोसाइडन था और सभी लोग उसे गॉड ऑफ़ वाटर बुलाते थे। पोसाइडन अपने नॉर्मल ह्यूमन फॉर्म में आ जाता है और सीधा अपने भाई जूस के पास चले जाता है, जो कि गॉड ऑफ़ थंडर था। लेकिन जूस बताता है कि उसकी बिजली वाली पावर्स किसी ने चोरी कर ली है और अब तो जूस को अपने भाई पोसाइडन पर ही शक होने लगा था। पर पोसाइडन उसे बताता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि उसे श्राप मिला था कि वो बिजली की पावर्स को छू भी नहीं सकता। इसके बाद जूस तो पोसाइडन के बेटे पर्सियस पर ब्लेम लगाने लगता है। जूस तो पोसाइडन को धमकी देता है कि अगर उन लोगों ने उसकी बिजली पंद्रह दिनों में नहीं लौटाई तो वो अपनी पूरी सेना के साथ उन पर हमला कर देगा। इसके बाद जूस अपनी दुनिया में वापस चले जाता है। अब यहाँ पर हमें पोसाइडन का बेटा Percy Jackson दिखाया जाता है, लेकिन ये बात पर्सी को पता ही नहीं थी कि वो एक गॉड का बेटा है। पर्सी को तो पानी के अंदर रहना काफ़ी अच्छा लगता था। उसका एक दोस्त जिसका नाम ग्रोवी होता है, वो तो पर्सी के इतने देर तक पानी में सांस लेने की एबिलिटी से चौंक जाता है। इसके बाद वो दोनों अपने कॉलेज में आ जाते हैं, जहाँ पर उनकी नई इंग्लिश टीचर आई हुई होती है और वो पूरी क्लास को छोड़कर सिर्फ़ पर्सी से ही अजीब अजीब तरीके के सवाल पूछ रही थी। क्लास खत्म होने के बाद पर्सी अपने घर पर आ जाता है। वो अपनी मॉम सरली और अपने स्टेप फादर जैक के साथ रहा करता था, क्योंकि पर्सी को अभी तक यह अंदाज़ा ही नहीं था कि उसके असली फादर आखिर कौन है। उसका स्टेप फादर जैक तो पर्सी को हमेशा परेशान करता था। अगले दिन पर्सी अपने दोस्तों के साथ एक म्यूज़ियम में आया हुआ होता है। उन सभी का प्रोफेसर बेन स्टूडेंट्स को गॉड्स के बारे में बताता रहता है। उसके अकॉर्डिंग हज़ारों सालों पहले तीन पावरफुल गॉड्स हुआ करते थे, जिन्होंने पूरे यूनिवर्स को बनाया था। और एक टाइम ऐसा आ गया था कि वो तीनों गॉड्स अर्थ पर आए थे और उन लोगों ने इंसानों के साथ रिलेशनशिप बनाकर अपनी संतानों को जन्म दिया था। और वो सारे संतान आधे इंसान और आधे गॉड्स थे, जिनके पास गॉड्स की आधी पावर्स थी। यानी कि पर्सी भी आधा इंसान और आधा गॉड था। लेकिन ये बात अभी तक उसे पता ही नहीं थी। तभी पर्सी के पास उसकी इंग्लिश वाली टीचर आ जाती है और वो पर्सी से कुछ बात करना चाहती थी, इसीलिए वो उसे लेकर एक कमरे में चले जाती है। लेकिन तभी पर्सी देखता है उसकी टीचर एक अजीब तरीके के क्रिएचर में कन्वर्ट हो गई है और वो तो पर्सी पर हमला करना स्टार्ट भी कर देती है। वो क्रिएचर तो पर्सी से सिर्फ़ एक ही बात पूछ रहा था कि लाइटनिंग की पावर आखिर कहाँ है और तभी वहाँ पर ग्रोवी और प्रोफेसर बैन आ जाते हैं। प्रोफेसर बैन तो उस क्रिएचर को देखकर जरा भी नहीं घबराते और उसे यहाँ से चले जाने के लिए कहते हैं, नहीं तो वो उसके पंख काट देंगे। और तब जाकर वो क्रिएचर डर के मारे वहाँ से चला जाता है। पर्सी तो एकदम से परेशान हो गया था कि आखिर वो क्रिएचर कौन था और प्रोफेसर बेन की बात क्यों मान रहा था। प्रोफेसर बेन पर्सी को कुछ भी नहीं बताते और उसे एक छोटा सा हथियार दे देते हैं, जिससे कि वो खुद को प्रोटेक्ट कर सके। और अब वो ग्रोवी को पर्सी के साथ उसकी माँ को लेकर ब्लड कैंप में चले जाने के लिए कहते हैं।
जब पर्सी ग्रूवी के साथ अपनी माँ को लेने घर पर पहुँचता है, तब जैक पर्सी को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो सब जैक को चकमा देकर वहाँ से भाग जाते हैं। कार में जाते टाइम पर्सी की माँ उसे बताती है कि उसके रियल फादर को उसे छोड़ना पड़ा था और जैसे ही सरली पर्सी को बताने जाती है कि उसका फादर एक गॉड था, तभी उनकी कार एकदम से पलट जाती है। लेकिन उस एक्सीडेंट में तीनों को कुछ भी नहीं हुआ था, पर तभी वो देखते हैं कि उनके ऊपर एक बहुत बड़े मॉन्स्टर ने हमला कर दिया है और वो तो तेज़ी से उनकी तरफ़ बढ़ रहा था। पर्सी और बाकी सब तेज़ी से जंगल की तरफ़ भागते हैं और उनके सामने एक बड़ा सा गेट आता है। पर्सी और ग्रूवी तो उस गेट के अंदर चले गए थे, लेकिन पर्सी की माँ सरली गेट के अंदर नहीं आ पा रही थी और अब उस बड़े से मॉन्स्टर ने सरली को पकड़ लिया था। उस मॉन्स्टर ने तो अपनी जादू का यूज़ करके सरली को एकदम से मिट्टी में कन्वर्ट कर दिया था। पर्सी ये देखकर काफ़ी गुस्सा हो जाता है और प्रोफेसर बेन ने जो हथियार दिया था, उसका यूज़ करके उस मॉन्स्टर को मार देता है। लेकिन पर्सी काफ़ी कमज़ोर हो चुका था और वो तो अनकॉन्शियस भी हो जाता है। कुछ टाइम बाद पर्सी जब अपनी आँखें खोलता है तो वो एक अलग ही जगह पर आ गया था। ग्रूवी जब वहाँ पर आता है, तब पर्सी को पता चलता है कि वो लगातार तीन दिनों से सो रहा है और वो ये देखकर शौक हो जाता है कि ग्रूवी के पैर एकदम घोड़े जैसे थे। बाहर आने के बाद ग्रूवी पर्सी को बताता है कि ये पूरी जगह डेमी गॉड्स की थी, यानी कि वो सब आधे इंसान थे और आधे गॉड, और सभी के पास अपनी अपनी पावर्स थी। वो पर्सी को भी खुद पर भरोसा रखने के लिए कहता है और अपने अंदर की पावर को पहचानने के लिए मजबूर करता है। इसके बाद वो दोनों प्रोफेसर बेन के पास आ जाते हैं, जिनका आधा बॉडी पूरा घोड़े का था और वो सिर्फ़ असली दुनिया में पर्सी का ध्यान रख रहे थे कि उसके ऊपर कोई मॉन्स्टर हमला न कर दे। बेन पर्सी को उस जगह पर लेके आ जाता है जहाँ पर उसके फादर पोसाइडन रहा करते थे और उसी ने ये पूरी जगह बनाई थी। तब जाकर पर्सी को पता चलता है कि उसके असली फादर एक गॉड थे, लेकिन अब उसके बड़े भाई जूस की एक बहुत ही पावरफुल हथियार जिसका नाम लाइटनिंग बोल्ट था, वो चोरी हो चुकी थी। और अगर जल्द से जल्द उन लोगों ने जूस का हथियार नहीं लौटाया तो जूस अपनी सेना लेकर हम सभी पर हमला कर देगा। ये सारी बातें सुनने के बाद पर्सी वहीं पर रुक जाता है और उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। अगले दिन प्रोफेसर बेन सभी को पर्सी से मिलवाता है और उसे अपने बेटे लैरी की टीम में शामिल करवा देता है, यानी कि पर्सी ब्लू टीम में था और अब रेड और ब्लू टीम में फाइट होना स्टार्ट हो जाती है। एक टीम को जीतने के लिए दूसरी टीम का झंडा हासिल करना पड़ेगा। यहाँ सभी लोग फाइट करने में बिज़ी रहते हैं और पर्सी एक नदी के किनारे आ जाता है, जहाँ पर उसे रेड टीम का झंडा मिल जाता है। पर वो जैसे ही उसे लेने जा रहा था, उसके सामने एक लड़की आ जाती है, जिसका नाम एनाबेथ था और वो रेड टीम से थी। एनाबेथ पर्सी पर हमला करना स्टार्ट कर देती है और उसे काफ़ी घायल करके नीचे गिरा देती है। प्रोफेसर बेन उन सभी की फाइट को दूर से देख रहा होता है। तभी पर्सी को पता नहीं कहाँ से एक आवाज़ आती है और वो आवाज़ पर्सी को पानी में जाने के लिए कह रही थी। तो पर्सी पानी के अंदर अपना पूरा हाथ डाल देता है, जिससे कि उसके सारे चोट ठीक हो जाते हैं। और यही पावर थी पर्सियस की, क्योंकि वो पोसाइडन का बेटा था और पोसाइडन वाटर का गॉड था तो यही सेम पावर पर्सी को मिल गई थी और अब वो काफ़ी पावरफुल हो चुका था।
पर्सी रेड टीम के लोगों से फाइट करना स्टार्ट कर देता है और उन्हें आसानी से अपनी टेक्निक का यूज करके हराता रहता है। सामने जब एनाबेथ आ जाती है तो पर्सी उस पर भी रहम नहीं करता और उसे भी तलवारबाजी में हरा देता है। पर्सी और उसकी पूरी टीम ये मैच जीत गई थी और उसी रात वो लोग इसका जश्न मना रहे होते हैं। तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है जो कि पूरी तरीके से जल रहा था। वो मॉन्स्टर पर्सी को बताता है कि उसकी मदर अभी भी जिंदा है और अंडरवर्ल्ड में कैद है, पर जब तक वो सब जूस का हथियार वापस नहीं लौटाएंगे तब तक उसकी माँ को नहीं छोड़ा जाएगा। उस मॉन्स्टर के जाने के बाद पर्सी काफी परेशान हो जाता है क्योंकि उसे कैसे भी करके अपनी माँ को छुड़ाना था, तो वो उसी रात वहाँ से निकल जाता है अपनी माँ को छुड़ाने के लिए। पर्सी के साथ ग्रूवी और एनाबेथ भी आ जाते हैं जो कि उसकी मदद करना चाहते थे और अब वो सब सीधा लैरी के पास चले जाते हैं जो शायद से उन्हें अंडरवर्ल्ड तक जाने का रास्ता बता सकता था। लैरी पर्सी की थोड़ी सी मदद करता है और उसे उड़ने वाले जूते और एक शील्ड देता है जिससे कि वो रास्ते में आने वाले खतरों से बच सके। लैरी उन सभी को एक मैप भी प्रोवाइड करता है जिसमें कि उन्हें कैसे भी करके तीन डायमंड्स पता करने थे और अगर वो पहला डायमंड ढूंढने में कामयाब हो पाए तो ये दूसरे डायमंड का मैप खुलता था और अगर उनके पास तीनों डायमंड्स आ जाएंगे तो उन्हें अंडरवर्ल्ड का दरवाजा आसानी से मिल जाएगा। तो इसके बाद वो तीनों अपनी जर्नी पर निकल जाते हैं। वो सब पहले डायमंड के लोकेशन पर आ जाते हैं जहां बहुत सारे स्टैचू दिखाई दे रहे थे। तभी वहां एक औरत भागते हुए आ जाती है और सभी को यहाँ से चले जाने के लिए कहती है। ग्रूवी बताता है कि वो सब मलीना के यहाँ पर आ गए हैं जिसे कि एक श्राप मिला था और अगर कोई भी उसके आंखों में देखता तो वो पूरी तरीके से एक स्टैचू में कन्वर्ट हो जाता था। वो औरत एनाबेथ के साथ भागते रहती है, तभी मलीना उनके सामने आ जाती है। वो औरत तो पूरा स्टैचू में कन्वर्ट हो गई थी, पर अब मलीना एनाबेथ पर हमला कर देती है और उसे स्टैचू में कन्वर्ट करने की कोशिश करती है। वो तो पर्सी को भी नहीं छोड़ रही थी, पर तभी अचानक ग्रूवी एक कार लेकर आ जाता है और मनीला को टक्कर मार देता है। पर्सी सही मौका देखकर अपनी धारदार तलवार से मनीला का सर काट देता है और अब वो सब मनीला का सर अपने साथ ले लेते हैं ताकि वो किसी भी चीज को स्टैचू में कन्वर्ट कर सके। उन लोगों के पास पहला डायमंड आ चुका था, तो अब मैप पर दूसरे डायमंड का लोकेशन ओपन हो जाता है जो कि एक बड़े से म्यूजियम में था। तो वो तीनों वहां पर पहुंच जाते हैं और देखते हैं कि दूसरा डायमंड एक बड़े से स्टैचू के ऊपर है और वो तो काफी ऊंचा था। तभी पर्सी को याद आता है वो जूते जो उसे लैरी ने दिए थे, वो उन्हें पहन लेता है जिसके ऊपर छोटे से पंख लगे थे। पर्सी कैसे भी करके उड़ते हुए उस डायमंड को स्टैचू से निकाल देता है। नीचे आने के बाद वहाँ पर कुछ लोग आ गए थे जो कि देखते ही देखते बहुत बड़े ड्रैगन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और वो सब वहाँ के उस डायमंड को प्रोटेक्ट करते थे। वो सारे ड्रैगन्स मिलकर पर्सी और बाकी सभी पर हमला करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन पर्सी काफी बहादुरी दिखाता है और मनीला का कटा हुआ सर उस ड्रैगन के सामने रख देता है जिससे कि वो ड्रैगन पूरी तरीके से स्टैचू में कन्वर्ट हो गया था। और अब वो सब अपने लास्ट डायमंड को खोजने के लिए निकल पड़ते हैं। मैप के अंदर उन्हें पता चलता है कि वो तीसरा डायमंड एक कसिनो में है। तो अब देर किस बात की थी, वो तीनों उस कसिनो में पहुंच जाते हैं। पर्सी को वो डायमंड दिख गया था जो कि एक स्पिनिंग व्हील के ऊपर रखा हुआ था। वो उसे तुरंत उठा लेता है और वहाँ की सिक्योरिटी उन सभी पर हमला करना स्टार्ट कर देती है। वो सब कैसे भी करके कसिनो से बाहर निकल जाते हैं और अंडरवर्ल्ड के दरवाजे के पास पहुँच जाते हैं। वहाँ पर उन्हें एक फेरी वाला मिलता है जो कि उन सभी को अंडरवर्ल्ड तक पहुँचा सकता था, पर इसके लिए उन्हें कीमत देनी पड़ेगी। उस फेरी वाले को वो सब पैसे भी ऑफर करते हैं, पर उसे पैसे नहीं चाहिए थे। तभी पर्सी उसे गोल्डन के सिक्के देता है जो कि उसके माँ ने उसे दिए थे, और तब वो फेरी वाला उन्हें अपनी नाव पर बिठा देता है और अंडरवर्ल्ड तक छोड़ देता है। पर्सी वहाँ पर अपनी माँ से मिलता है और वो काफी खुश हो जाता है, लेकिन तभी पर्सी को लैरी ने जो शील्ड दिया था उसके अंदर से कुछ चमक रहा था और वो और कुछ नहीं बल्कि जूस का वो पावरफुल हथियार था जो वो उसे ढूंढ रहा था। एक सिपाही को देखकर लगता है कि पर्सी ने उससे झूठ कहा था और उसी ने ही लाइटनिंग बोल्ट को चुराया था, लेकिन असली चोर पर्सी नहीं बल्कि लैरी था और उसका प्लान था कि वो पर्सी को कैसे भी करके फंसा दे। वो सिपाही उन पर हमला करने ही वाले होते हैं, तभी एक औरत पर्सी और बाकी सभी की मदद करती है और वो सब तुरंत जूस के पास जाने लगते हैं, क्योंकि जूस को पता होना चाहिए कि असली चोर कौन था। रास्ते में लैरी वहाँ पर आ जाता है और पर्सी से वो लाइटनिंग बोल्ट छीन लेता है। लैरी के हिसाब से गॉड्स की पावर उनके पास होनी चाहिए ताकि वो पूरे अर्थ को अपने हिसाब से चला सके। तब पर्सी अपने उड़ने वाले जूतों का यूज करके लैरी का पीछा करता है और कैसे भी करके उससे लाइटनिंग बोल्ट छीन लेता है। लेकिन अब लैरी और पर्सी के बीच एक जबरदस्त फाइट होती है। तभी पर्सी अपने पानी को कंट्रोल करने की पावर को यूज करता है और साइड में रखे वाटर टैंक को ब्लास्ट कर देता है, जिससे कि लैरी उसमें फंस जाता है और कहीं दूर चला जाता है। पर्सी और बाकी सब तुरंत जूस के पास पहुंच जाते हैं और लड़ाई स्टार्ट होने से पहले ही उन्हें रोक देते हैं। पर्सी जूस को उसका हथियार लौटा देता है और बताता है कि असली चोर प्रोफेसर बेन का बेटा लैरी था। जूस को अपना हथियार मिल गया था और तब जाकर वो जंग को रोक देता है और शांति में रहने लगता है। पर्सी वहाँ पर अपने फादर पोसाइडन से भी मिलता है, जो कि उस पर काफी प्राउड फील कर रहे थे। सब कुछ सही होने के बाद पर्सी वापस अपने कैंप में आ जाता है, जहाँ पर सभी डेमी गॉड्स रहते थे और अब पर्सी भी डिसाइड करता है कि वो उन्हीं के साथ रहेगा। पर्सी एनाबेथ के पास आ जाता है और वो दोनों ट्रेनिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। ऐसा लग रहा था कि उन दोनों के बीच में एक बॉन्ड बन गया है और वो दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं। इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।